ममा विहान को देख लेना सो रहा है मैं जा रही हूँ अपनी वोक पे आज तो इस टाइम भी बहुत ठंड है तीन सड़े तीन बजरे आज धूपनी निकली मिल्कुल लेकिन अपना टार्गेट है थोड़ा सा दस हजार स्टेप्स पूरे करने है तो निकल ली हूँ अपना मिल्फील हो रही है यहां दूप है मेरे वहाँ एरिये में तो बिल्कुल दूपनी थी मैं बहुत सारे चखकर एक साथ नहीं लगाती हूँ एक चक्कर राउंड लगाऊँगी अपनी कोलोनी का फिर मैं वापिस घर आती हूं विहान को संभाल लेती हूं देखती उसके बाद फिर एक और राउंड लगाती हूं यहां ममा कड़ी का रहे थे उन्होंने बनाई थी, दो कडोरी कड़ी ले ली थी और रात की पूरी हा रखी थी, वो खा रहे थे और यहां मैं ममा को मना कर रही थी कि ममा रहने दो, मैं कर लेती हूं काम आप बैठ जाओ विहान के पास मैंने विहान के लिए खिचडी बनाती है अभी सोके उठेगा ना तो खा लेगा लंच में बस मैं इतनी खाऊंगी खिचडी मैंने आप सबसे सपोर्ट मांगा था तो किसी ने मुझे सजेशन दिया था कि आप अपने वीडियो के जिसे थमनेल टाइटल होता है वो थोड़ा सा वीडियो से रिलेटिड रखा करो एक्चली होता तो वीडियो से रिलेटिड है बट मैं थोड़ा सा ना कैची बना देती थी उसको मतलब बात को जिसे उसी बात को घुमा के लिख दिया बट मुझे ऐसा लग रहा है कि वो चीज ना मुझे नुकसान दे रही है लोंग डर्म में वो मेरा फायदा नहीं कर रह रखती है कि अब पता है मेरे साथ क्या हो रहा है अगर वीडियो की टाइटल थमनेल सिंपल रखती होना तो लोगों को यह लगता है कि इस वीडियो में तो कुछ हो गाई नहीं क्योंकि जिसमें यह इतना कैची लिखती थी वो इतनी नूर्मल उती थी वीडियो तो मतलब जब तक ये कुछ ऐसा ना लिखेगी तड़क भड़क वाला टाइटल थबनेल में तब तक हम वीडियो नहीं खोलेंगे, मतलब दो साल में मैंने वो आदर डला दी मेरी गलती है, पब्लिक को अगर मैं सिंपल ही लिखती ना टाइटल थमनेल तो मेरे वो भी चलते और वो भी वीडियो मेरी उतनी ही लोग देखते और मेरा ना कंटेंट बीच में कहीं महीने तक 5-6 महीने बीच में क्या था कि बहुत सिंपल सा रहता था घर के होम टूर दिखाती थी घर की स आप सफाई वगरा और उस पर व्यूस भी बहुत अच्छे आते थे फिर बीच मेरी लाइफ में आप एंड डाउन इतने जादा हो गए मतला मेरी लाइफ में इतनी दिक्कते आई इतनी जादा पूछो मत मैं इतनी रोई तो मैं आजासे मैं को पता जब ही मैं मैं में अपन बना रही थी थोड़ी सी खुद के लिए वस चैट पटा खाने का दिल कर रहा था और इसलिए मैं सोच रही हूं कि ना मैं थोड़ा अपना सिंपल ही रखना शुरू कर दूँ चाहे मेरे एक बार के लिए माह हो सकता है कुछ महीने मेरे व्यूज कम आए या जादा आए मैं पिला दो या जादा तेज ने किया नॉर्मरल है एक्टम मैंने तो मम्मी ये वाली ट्रे ना खाने की लगा दी है कोई मेमान तो आता नहीं इस ही में खा लेती हूं मैं तो खाना मुझे बड़ी पसंद आती है तो मैंने तस रुपे का छोटू मैगी का पैकिक बनाए है मैंने देख्या अगूद थोड़ दरूस के लिए देख्या नॉर्मरल है ममा यहां मुझे बोल रहे थे कि तु दरवाजा अंदर से बंद कर ले वरना फिर मैं बाहर से लगा जाती हूं फिर तु कहीं घंटों के लिए लोग हो जाती है और विहानना मुझ की तरफ देख र और आजकल यह फिर से पता नहीं इसको क्या हो गया यह फिर से बरतनों के साथ खेलने लगया तो ममा यहां आई हुए थे फिर यह करीबन आठ बजे का टाइम था रात का तो यह मैंने इसको खाली डिबी दे दी थी लिपस्टिक की की खेल लेगा और मैं चड़ी गई थी ए एक दो-दो राउंड लगाके मैं अपना पूरा करती हूँ और जब मैं आई ही ना इसने मेरी एक लिपस्टिक पूरी ख़राब कर दी फ्रिज के उपर रखी हुई थी वहां से उठाके यह बेखना यह वली मेरी लिपस्टिक पूरी ख़राब कर दी विहाने और यह चादर ये चादर ये टाइस खादी साप ने क्या किया है तेकर दूसरी दी तो थी वो दूसरी दूसरी दी थी वो का है वो दी थी वो इंकलाना वो खाल ली ये री ये री ये रात को डीनर में देखिये मैंने ये कटोरी लिया है कोन फ्लेक्स थोड़ा सा मीठे की क्रेविंग हो रही थी वो भी खतम हो जाएगी और विना थोड़ा सा पेट भी भर जाएगा देखो विहान बूखा है इस टाइम क्या कर रहा है वियान खाना खा रहे हो तो ये देखिये ये है आलू का पराथा ये देखो अपने आप हाथ लेके चादर से खाना खा रहे हैं खालिया और खालो खाओ भी टाखाना खाओ हाओ हाँ वेरी गूड़ भूख लग रही है यू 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 चादर कर रहे है तो ये देखिये ये थोड़ा सा घी है साथ में लगा के थिलाओंगी बाबू को ये पराथ है गुड़ मॉर्णिंग एब्रिवन सुबह के आठ बच रहे हैं और मैं सुबह छे बजे उठ गई थी लेकिन मैं आंखे बंद करके ये देखो आप लेटी रही मैंने कम मैं उठूंगी नी छे बजे वरना मुझे पूरा दिन नींद चड़ेगी बस आंखे बंद थी सोही न देख लेजस कि कैंछ म संकर चोथ है ममा को भी याद दिला देथा तो अब ही मुझे इचम से याद किया संकर अधा और मैं जा गई थी किछन में फटाफड खाना बनाने खाना खाने मैं बार मैं क्या क् Hess BT गूगवल करती हो और देखती हूं संकर्चोथ पे K्या का सकते है पढ़ लिया इस वर्थ में नहाया जाता है सुबह उठके लाल रंग के कपड़े पहने जाते हैं बच्चों के लिए किया जाता है निरचला वर्थ होता है चंद्रमा को देखकर ही वर्थ तोड़ा जाता है मतलब कुछ कुछ करवा चोथ जैसा होता है होईयों में तारे देखके तोड़ते है इसमें और इसमें गणेश ची की पूजा होती है और गुड और दिल का परसाथ चड़ाया जाता है और रात को फल खाकर या कोई फल या मीठी चीज़ खाकर वर्थ को खोला जाता है वो भी चंद्रमा को अर्द्क दे कर सही कालो मैंने मैं कपडों में क्या पहनूँगी, यलो कलर का तो देखे मैंने स्वेतर है, काफी दीन होगे क्यूंकि थोड़ा मोटा है, और ये देखे बिल्कुल पहली बार पहनूंगी, रेड कलर का नाइट सूट है, है तो ये गरमियों का मैंने रख रखा था यहाँ अच्छा है कपडा तो पहन लेते हैं रेड़ कलर के लिए ये कुछ नया कपड़ा तो यही है मेरे पास मेरा बाबु अड़ीया सोखे बाबु आपके लिए वर्त रख रही है आपकी लंबी उम्र के लिए तो एक बच्चा मेरी गुबली मुबली एक बात मुझे आप सब के साथ शेयर करनी थी आपने बागवान मुवी देखी है उसमें याद है अमिताब बच्चन के खुद के चार बेटे होते हैं और चारों बेटे उनके साथ गंदा विवहार करते हैं और इन दा एंड वो क्या करते हैं अपनी पत्नी के साथ रहते हैं बलब दुखी हो जाते हैं उनका मन भर जाता है जिशतों से उसके बाद वो बच्चे वापीस आते हैं सोरी बोडने के लिए लेकि ना मिताब बच्चन साफ कह देते हैं बना करते हैं उन्हें ना तो माफ करते हैं उनसे साइड हो देते हैं और हम अपनी लाइफ अलग निकालते हैं तो वो चीज मैं आपको एक एक जामपल के साथ समझाना चाहरी हूं कि मेरी जिंदगी अब किस तोर पे चल रही है तो मेरी लाइफ में देखो जैसे उन्होंने वो फिल्म में दिखाया था क्योंकि वो फिल्म में कहीं बार क्या होते हैं जिंदगी की रियालिटी दिखाती हैं क्योंकि होता है लोगों के साथ चीजे कहीं होती हैं बहुत सी चीजे होती हैं तो मै बस इतना बोलूँगी जिसने भी बुरा किया उनको तो पता है कि मेरे साथ किया गलत मेरे जिंदगी का एसमें मेरे से दूरिया बनाई तो जैसे मतलब वो था ना जैसे हमिताब बच्चन बिचिताए है जिए हमारी हो और फैसा आिसे जिसने किया होगा वो तो समझाएगा समझ जाएगा वीडियो में किसकी बात कर रही हूँ है ना तो मैं जिसकी भी बात कर रही हूँ वो समझ जाएगा तो मैं उसके लिए इतना बोलूँगी बस जो भी वो हूँ है ना क्योंकि मैंने अपनी वीडियो में एक तारीक से बोला था कि मिनको किसी के बारे में बात ही करनी, मैं सब को छोड़ दिया है, इसलिए मैं किसी का नाम नहीं ले रही है, हाँ बट मैं इतना जरूर दूँगी, क्योंकि जिसको हिंड मिलनी होगी, वो मिल जाएगी, तो मैं इतना बोलूँगी, कि जो मेरे और मेरे बच्चे के बुरे वक्त में काम नहीं आए, उसका कोई साथ नहीं दिया, उसको मतलम बिल्कुल किनारा कर दिया, तो आज के टाइम में मेरा स्टैंड यह है, कि कोई मेरे सामने से दिखेगा भी ना चलता हुआ, मैं रस्ता दिखेए लोग मुसे दूरिया बनांके बैठे हो, लोग मुझसे कंगना काट रहे थे, तो आज मैं कंगना काटती हूँ, मैं अपनी ऊपनी वीडियो में साभ बोलती हूँ, मुझे दूर दूरत तक रिष्टा नी रखना यह से लोगों से, कब्भी भी में देखिए मेरा बेटा भी चोटा है अब ही लेकिन वो भी दिरे दिरे बड़ा होगा वो भी समझेगा मेरी जर्नी समझेगा और उसको भी समझाएगा कि उसकी माने कुतना sacrifice किया कितना ऐसे बुरे वक्त में सिरफ उसकी माने उसका साथ दिया वो खड़ी अपने पुरायों का भेद उसको समझ आ जाएगा कि कौन नाम के रिष्टे थे उसके बेरे बेटे की जिंदगी में जो रिष्टे ना होते हुए भी ना के बराबर थे और कौन सा रिष्टा उस मेरे बच्चे के सचा रिष्टा था वो समझ जाएगा बड़ा होएगा जैसे और जैसे आज के टाइम में मैं कहती हूँ कि मुझे उन लोगों से किसी से रिष्टा नहीं रखना वैसे ही कल कि मेरा बेटा भी किसी के साथ रिष्टा नहीं रखेगा क्यूँ क्योंकि वो अपनी मा की सुनेगा भремि यहां भया उसकी मान ने किया है अगर उसकी मा के साथ जिसने गलत किया उसके साथ मेरा बिच्चा जाकर खड़ा तो कभी भीilate नहीं होगा उसके साथ कभी खड़ा नहीं होगा तो यह मेरा स्टेंड है आज वीडियो में जहीं जितना है आपको खीचने के लिए पीछे और उस टाइम अगर आगे बढ़ जाते हो ना तो वो हाथ फिर कभी नजर नहीं आता चला जाता है दूर तो वो हाथ आया था अभी कुछ टाइम पहले मेरे को खीचने के लिए पीछे बट मैं नहीं पीछे गई क्योंकि उसी हाथ ने एक बार मुझे ऐसे जटका मार के वाहर फैंका था समझ रहो वो हाथ जो था ना उसने पहले मेरे को खीच के फैंका जब मैं वापीस आने लगी फिर फैंका उसके बाद अब जब मैं वापीस दूर चली गई तो वो हाथ लंबा हाथ करके खीच के मुझ अब मुझे ऐसे तो हो ना नहीं है बिल्कुल भी तो यह मेरा लाइफ का स्टेंड है कि अब मुझे सिर्फ और सिफ आगे देखने हैं नीधी शर्मा को आगे फ्रंट बैक का जो था गया गया वो लोग गए वो एक बुरा सपने की तरह मेरी यादों में रहेंगे यादों में क्योंकि बुरा सपना भी होता है ना जिन्दगी में किसी का एक्सिडेंट हो जाता है रोड एक्सिडेंट तो यादे हमेशा जिन्दगी में रहती है ना कि हाँ यार आपके पैर में ऐसे चोट लगी थी फ्रेक्चर हो गया था आपका एक्सिडेंट हुआ था यह हुआ था अपने पाश्ट से हमने कर लिया कटी, अब कुछ नहीं है, वहाँ कुछ है ही नहीं मेरा, ना था, ना कभी है, ना कभी होगा, बस इतना मैं बोलूँगी कि अब मेरा बच्चा है, और हाँ, जो सनी मेरे को जमेदारी देखे गए है, मेरे बेटे की, वो मैं अच्छे से निभ थी, मेरी पतनी ने मेरा आखरी दम तक साथ दिया, क्योंकि जिससे मैं सबसे ज़्यादा प्यार करता था, उसका साथ मेरी पतनी ने निभाया, मतलब विहान का साथ मैंने निभाया, तो मेरी पतनी से ज़्यादा तो मुझसे कोई प्यार करी नी सकता था, है ना, तो यही ब क्या भान दिया मैं जो चाहता था मेरी जिम्मेदारिया उठा ली तो इससे जधा बड़ी बात और क्या हो सकती है बहुत नाच करते हो Muslims अज में मेरे पती मेरे उपर मुझे पता है Professional तो उसे साथ थे तब आज गर्म महसूस करते हो तो बस इतना ही बोलना चाहती हूँ कि अब लाइफ में आगे बढ़ना है और जो पीछे जो छूट गया उन्थ को छोड़ी देना चाहिए और आगे की तरफ बढ़ना चाहिए जिंदगी में और आसंकर चोट का वरत है तो मैं आपने बच्चे के लिए अच्छे से परत रख रात को ले लूँगी तो बताईएगा जरूर और बस खुश रहने हम जिंदगी में सब कुछ असान करके दिखाने अपनी लाइफ में और आप लोगों के लिए एक एक्जामपल बनके दिखाना है कि हाँ आज कल को यह बोले ना कोई कि ना किसी लड़की के साथ बेटी को क अभी किसी ने कर से निकाला हो किसी के साथ बुरा हो तो वो कहें देखो हमें बाहर निकाला तो हम भी वैसी मजबूत बनेंगे जैसे नीधी मजबूत थी जैसे नीधी ने अपनी लाइफ में श्ट्रगल करके आगे बढ़ी वैसी हम भी आगे बढ़ेंगे हम रोएंगे न टेक्योर